अभी लिगाई थैख है अच्छा तो एक सौफ्वेर है एक सौफवेर है और पहले तृंट्स लगाना सीख लेते हैं कि आपको यह टेक्स लिग्व किस तरही कर सकते हैं ठीक है वह देख लेता है तो एक न्यूज क्योएत कर देधान यह आपर और अब क्लास के बाद अब मैं देतो रहूं अपना ताहरा देतो रहूं रिकॉर्डिंग मैं रिकॉर्डिंग देतो रहूं आप इसे क्यों नहीं विडियों अरे अरे अब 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 इसको निकाल सकते हैं और आप इसको यहां पर कुछ एडिंग लिए अब इसको आइडिंग वन इसकी क्लास हो गई अब जाहरे दूसरे वाले की क्लास क्या हो जाएगी है इसे ही क्लास इस यह है फ्री प्री और इस यह कुछ आगई हमार बस और इन सब के लिए न कुछ स्टाइल्स मैं लिख लेता हूं तो इस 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 काम करें जिसके फिलार में नेम्स भी खुद से टाइब नहीं कर रहा हूं यह स्ट्रक्चर मैंने बनाने बैसिकली आप लोगों की भी काम आएगा अच्छा आप लोग तो यूजवल यूज़ करी रहे होंगे फिलाल मैंने बिल्कुल एक नई फ्रेश फाइल बनाई है तो मैं इसका स्ट्रक्चर इस तरह से पहले से बनागे स्ट कर रहा हूं मैंने आगी काम करने के लिए हुआ है और यहां तक पुस्क्राइब है कि एस एसटेमल के ऐलमेंट्स लिखे और उन ऐलमेंट्स को हमने क्या कर दिए एट और इसके बाद सिर्फ अभी हमने यह ने यह काम आगी करना है ठीक है तो चलते हैं यहां पर गूलाइफ के अउक्साइट अम्मीद आपिन होग ह करने हैं यह लोग ठीक है अब यहां पर सेलेक्ट करता है मुझे ना फॉंट्स लेट से डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट में डिफरेंट प्लेस के उपर फॉंट्स लगाने आज जरेंगे आपको एक वेबसाइट में आने के लिए हुम पूरा लियाऊट है है तो तुम इंजॉय करोगे है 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 मैं बता हूंगा क्या बनाना है अपनी मर्दिय का उच्छ नहीं बनाना कि अच्छा फॉंट दिखाते हैं अच्छा इसका सारा सुनर्यू यह सब आरा है मेरे पास फॉंट है मेरे पास अब मुझे क्या करना है इसका साइज बगर आप पढा सकते हैं ठीक है आप इसके स्टाइल बाहर हो कम जादा कर सकते हैं ठीक है इसके अलावा एक मिनिट यहां पर नहीं यह यह नहीं चाहिए था दूसरे चाहिए था इसको एक न्यू टैब में ओपन कर देते हैं और मुझे इसका स्टाइल चाहिए यह देखो यहां पर कोई ऑप्षेंट होगा कि मुझे इसका चाहिए तो मैं कैसे लूँ इसको ना रूट यह चलो ठीक है क्लेक कर दें आवन फैमली बेर तो डाउनलोड हो रहा है यह फॉंट इसे कहीं नाउनलोट कर लेता हूं यहां फॉल्डर बना लेता हूं थीक है लेट से ठीक है आप लोग ने कहाँ मैंने फॉल्डर डाउनलोट कर लिया यह एक फाइल यहां पर आ गई है यो कि रार फाइल है ठीक है फाइल एक्स्रेक्ट हो गई है और गया करें आप लुग उगए इसको इंस्ट्रॉल करना है ना इंस्ट्रॉल फोर उल्डियूजर के लिए इसको उनलाइन यूज़ करना है यह लेट यहां खुला हूए इसको सभी से देखो ऐसा कि मैं इसको यहां पर आलाइन यहां पर मुझे एक लिंक मिल रहा है, तो यहां पर मुझे एक लिंक मिल रहा है, अब basically API support क्या लाती है, क्या हम यह font की API उसकर रहे हैं, और क्या हो रहा है, यह font मुझे यहां पर available होके मिल रहा है, मैं link वाले tag को click करूँगा, इसको यहां पर select करूँगा, ठीक है, copy करूँगा और यहां पर अपने link वाले data के अंदर मैंने इसको लाकर रखे रहा है, अब मुझे इस font को use करने हैं, तो यहां पर CSS लिखी है, लिखा है यहां पर CSS, सारा मदब, आपने CSS यहां पर इसको अच्छा, यहां पर यहां पर एक font आगे, मैंने मधीद भी देखना है font ना, मुझे और भी कुछ चाहिए, अब यह font वाले लिए ऐसी खुला रहे गाए, सही है, इसमें स्पिलाल, और जाहरा में मधीद font भी चाहिए, यह भी एक चाहिए, select this style, यह font भी एड़ होगया मेरे sequence में, मेरे सारे डेटा में, अभी जो मेरी file है यह वाली, यह वाली file देखो, इसमें तुम लोगों कोई update लग रही है, इसमें कुछ update हुआ है, इसमें भी कुछ update हुआ है, यह जो URL ने यह भी update हुआ है, तो यह link वाला क्या होगा scene, कि मैं एक मरतबह यह link वाला tag, जब मैं 8-10 font select कर लूँगा न, उसके बाद में यह link वाले tag open करूँगा, अभी फिलाल यह एक और font add होगा है, मेरे font family में, font वाले page पर आजए, और एक और font मैंने करना है select, इसको भी select कर दिया, यह देखो, यह link यह और बड़ा होगया, देख पर पांच adding है, एक और यह वाला font पी उठा लेते हैं, तुरह नहीं लगए, अच्छा लगए, इसको भी मैं add कर नहीं, यह link और ज्यादा पढ़ गया है, ठीक है, चार font, चार font तो चके हैं, और बस तीन चार उठ चके हैं, एक और कर लेते हैं कोई, यह link बढ़ गया है, अब इस पूरे link को select करो हैं आपर, ठीक है, copy क्या, और क्या करो, यह जो link हमने भी रखा था नहीं आपर, क्या दे, सारे सीन क्या था, तो यकीनन फिर क्या करेंगा हम, ऐसे करते हैं, सही, हमने बहां से उठाय और यहां पर लाकर रख दिया है, ठीक है, अच्छा, अब देखो दरह यहां पर गवर से देखो कि ना, तो यहां पर चार अलग-अलग styles आ रहे होंगे, चार-पांच, यह देखो, यह अलग है, पहले बाले को यह देंगे हम, पहले बाले को देखते हैं न, confirm करते हैं, तो यही दिया है, यह नहीं दिया हुआ, देख अच्छा, इसमें कोई यह भी सही नहीं होता है, रोयलिटी का, कि आपको, मदब, आपको कोई copyright होगी, कि यह विल्कुल free होता है, आप अच्छा, नीचे specified होता है, कि आप यूज कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, अवेलेबल हैं, आप यूज तो कर सकते हैं, बढ़ का कुछ एक पार्ट जो है, वो गूगल की तरफ जा रहा होता है, क्यूंकि आप उसकी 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 करते हैं, वेबसाइट के वार एड़ाइजमेंट लेकर आ रहे हो, तो इसलिए, एक और भी यूज कर लेते हैं, हाँ, फॉन्ट, देक यह रहा, और यह लास्ट बचा है, इसका भी कुछ न कुछ कर लेते हैं, अच्छा मैं इंटरनेट बंद करके आपको डेमोस्ट्रेट नहीं कर सकता, क्या अगर यह मैं इंटरनेट बंद कर दूँगा, तो फॉन्ट सी चले जाएंगे, और यह यह यहां पर शो नहीं होगे, बट ऐसा होगा कि मैं इंटरनेट बंद कर दूना, और अपना पेस को रिफ्रेश करों तो यह फॉन्स चले जाएंगे, भी देखते हैं, इस फॉन्स आ रहे हैं नहीं हारे, तो देखो, हमने भी क्या किया, अपनी वेबसाइट मांने किस के फॉन्स उसकिये, गूगल के फॉन्स उसकिये, चहीं, यहां तक मस मैंने यूज नहीं कर पाऊंगा, और इश्यूस क्या हैंगे, जी, अजी, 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 आ तो, हमारे पास ना, अब ही, अमने फॉन्स नहीं है, पर इसकर ने सबसे हमारा भी बंद हो गया है, तो क्या हो गई, फॉन्स, यहां पे यहां पर यहां पट पर और नजर आ रहा होगे बाकी जाहर इंट नेट चल रहा होगा अच्छा जब सर्वर्पर वेबसाइट रखोगे आपको ही डोमें, वखर करने अपने अपनी उनलाइन करनी है तो आपकी वेपसाइट क्योंके सर्वर पर तो वहां पर काम करेंगे जायर अगर वह थो है इंटरिएट के पर ना ओबर दी इंटरिएट वह तो लाजमी लाजमी फन्ट जैनाँ और काम करेंगे है हम उसी पर दा रहो हूं ठीक है जी तो हम स्लाइडर की तरफ चलते हैं स्लाइडर किस तरह लगता है यह स्लाइडर कैरोसिल भी क्या लाता है अब अभी हम एक बैसिकली बना-बनाया स्लाइडर यूज़ करेंगे और हम बूट्ष्ट्रेफ पड़ेंगे तो फिर हम इसलिए अभी हम यह कर रहे हैं कि फिलाहल हम स्लाइडर को बना रहे हैं ग्राफिकर यूज़र इंटरफेस की तुरू एक सॉप्वेर एक्स्टरनल जिसको यूज़ करते हैं फिर हम जब बूट्ष्ट्रप पड़ेंगे उस वक्त हम सीखेंगे कि हम खुट कैसे बना सकते ह अच्छा चलो मेरे पास बीना भी मैंने लास्टाइम इंडियो की तो मैंने इसके बाद वाउस्ट्रप कर रहा हूं तो वह बाउस्ट्राइडर की जूरत पड़ती नहीं है हम रिस्पॉंसिव एबसाइट के अंदर वाउस्ट्राइडर को यूज़ जादा नहीं करते हैं और मैं अपनों के साथ ही भी मुझे भी सॉफ्ट्र डाउन्लोड ही करना पड़ेगा तुम कर देखने कैसे होता है यह सब कुछ किस-किस की बात भी लेका रहें स्क्रीन पर बैट इस करेंट करने दुपारा आथ हो रहा है सही हो गया हो अब तो हम हो गया ठीक है तो यह वेबसाइट है यह वेबसाइट नहीं होने देख कि यह वेबसाइट है कि मैं इसका लेंक देदूंगा यह लेंक अपने कॉपी किया और क्लास्ट्रों कि यही पही पूल को और कि बस्तुंग को तेद से लुँर मैं थेकी कॉपी करें सक्का लेंका यही पूल की मैं अपना कि और क्यiset Summa चैंट कि बड़ागल है कि मैं रहें सक्क्रों त एक का वेबसा पहीं से shifts, नहा टूआ से नहा ही हिग laughs झाल झाल तो फूदा थेड़ दिया है को की आई अजय है अजय है अजय मैं जाते हैं अगे चाल लुट अजय है कि नहीं है फिलाल वास्टेटर का लिंक नहीं है यहां पर इंक्लूट कर रहा हूं नहीं मेरे पास यहां पर इसमें अवेलेबल नहीं है तो मैं यहां पर तुम्हों को लेंक दे रहा हूं मुझे अपना यहां पर नहीं देना ठीक है को मसला नहीं है आप लोग भी ऐसे पाइपास कर सकते हैं इसने कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाई भी है डाउनलोड का लिंक मिल जाएगा आपको यहां से डारेक्ली विल्कुल फ्री है ठीक है अपर यह आपको न बोश्चों करता है वाटरमार्क शों करता है तो इस फ्री है इसके लिए हम यह यूज नहीं करते है रिस्पॉंसे वेबसाइट डिजाइन के लिए पर हम क्या करत अब लुक्त फिकर ना करें जब यह लेशन एड़ी एंड अपलोड होगा ना इसके अंदर आपको यह वाउस ट्रैडर का सेट अप मिल जाएगा फैर हो गई फैर हो गई यार अबी सही है अब तो मेरे नंबर कम नी आएंगे ना इसके अब तो अबी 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 आपको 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 आप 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 क्योंकि आप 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 इसा आप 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 तो कुछ पिक्चर्स दे रहेते हैं याँ पर रीसेंट किसी क्लास में अगर मैंने बाउस राइटर पढ़ाया उसमें देखते हैं एक कुछ पिक्चर दें गेम्स की ना कौन कौन के गेम्स केलता हैं काउंटर स्ट्राइक के लावने कॉल डुडी भी आता है मुझे वब्दी भी आता है बाकी फॉट्नाइट नहीं कहलता है बहुत देखते हैं आँ आँ चाल लाए नहीं यार मदा आता है फिर द्रीम गया मैं पॉट्नाट तो पदे नहीं समझ में आया मुझे ठीक है तो भाई हम यहां पढ़ना अच्छा अब बढ़ाई पर आते हैं तो हम ना देखते हैं कि किस तरह से चलता है यहां पर एक आप्शन है और वह आप्शन क्या करें तो हम इमेज आइड करेंगे इसकी जो फंक्शनलिटी है वीडियो की और यूट्यूब की वीडियो की बहुत अच्छी वर्ट नहीं करती है तो हम जारत इसको इमेज के लिए यूज करते हैं मतब यार बूट्रेप से अच्छा है तुम बूट्रेप पर आ जाओगे ना तो इसको मूँ भी नहीं लागे इस सफ्ट्वेर को तुम एक मतब अगर बूट्रेप यूज करने लगे ना तुम कहों कि यार यह तो कुछ भी नहीं है बूट अच्छा नहीं अब भी तो फिलाल पिक्चर बहुत जल्दी आ गई है हम बूट्रेप थोड़े टाइम बात पढ़ेंगे में भी आप लोग के पास थोड़ा बहुत लैप करें तो दरह देख भी जाएगा जी यह इसके अपने यह सारी चीजन की अपनी यह देखिए ये सारी वात Corey आपने चाहिए इसका हमें कुछ खास नहीं चाहिए हम इवन इन स्टाइब कर देंगे अभी देखना तो कि बेसिक से सेलेट करते हैं अचानी है यह भी आप लोग देखते हों कि वेबसाइट में इस तरह के स्टाइब यह वाला हो गया आप यह देखो यह सही है ठीक ले लेता है 2 अच्छा इसको फुल वेट ब Debug क्या है करेंगे यह इसको चेंज कर सकते है तो अपने इस आप लिए आपको अच्छा करेंगे लबी आपके साफ से सूट करें आप से साथ कर सकती हो इसके अलावा यहां पर टाइटल पर जा सकते हैं अभी इसको अटाब जे सकते हैं भी देखेंगे फिर फिर फिर्ट पिक्टर यहां यहां पर आपने मजीद इसको एफेक्ट वगरा देना है तो यहां पर यह सारे आफेक्ट वगरा दे सकते हो ना यह बहुत बड़ी लिस्ट है जिसके अंदर एफेक्ट्स अवेलेबल है अच्छा लेकिन अभी हमें फिलाल ना इन सबसे कुछ नहीं करना हमें इसके ऑप्शन में जाकर कंट्रोल रटाने तो आप लोग क्या कोगी आप बहुत सारे ओप्शन अधर आ रहे हैं मुझे मैं किस में जाओंगे आप टॉप पे देखो हर सब पर करते हैं क्या लिखा वही टूल टिप में क्या रहे है तो मतलब यह तो नहीं चाहिए फिर मतलब कोई और प्र चलो प्रपरटी में जाते हैं दॉप यह क्या लिखा हूँ है तो ऑट प्ले हमने कर आप किया उप और प्ले हो जाएगी स्लाइट फिर इसके झालब है अगर क्या लगी वीडियो लगी थी तो वीडियो क्या हो जाती पिर इसके अलावा नीचे देखो मुझे नहीं चाहिए प्ले और पॉस का बटन ठीक है अच्छा स्वाइप सपोर्ट भी अटा दूँ यूजर कुछ भी करें स्वाइप ना हुपाए ठीक है लेट से फिर इसके अलावा नेक्स अगर आगे बढ़े तो तो मैंने का चलों ठीक होई फिर उसके अलावा आगे अके स्वाइब यहां पर स्वाइब भी मेरा ने चाहिए मुझे ओ तो तो मुझे नीचे बुलिट चाह रहोते हैं न एफेक्स के वह भी नहीं आने चाहिए मैं चाह रहा हूँ अभी कुछ भी ना है बिल्कुल जैसे एक नॉर्मल सल स्लाइडर आ रहो तो मैं वह चाह रहा हूँ आप लगा सकते हो इने बटा अपने ट्राय में आप लगा सकते हो ठीक है मैं इनको हटा रहा हूँ यूजवर यह नहीं लगाते लोग वह बिल्कुल प्लेन आना चाहिए ठीक है यहां पर इसको कंफर्म कर तो अच्छा मजीच कुछ और चेंजिस करने एफेक्स बगर है कि अंदर तो यहां से कर सकते हो ठीक है वैसे हमने एफेक्स बड़े यह बड़ा ऐसा एफेक्टव देखो जैसा वहां डिस्प्ली होगा यहां पर यहां पर यहां पर क्लिक करूंगा यहां पर और इसे जहां पर आपने वेबसाइट के अंदर लगाना है ठीक है मुझे कहां लगाना है अपने केस में इसको लेसलोगाले लेसलोगाले कि इसको करेंगे हैं इसको यान का बात प्रवाइड कढ़ए कि यह उठानी है हम ने अब यहां पर सब्सक्रuggle देखने यहां और मजीद Export करई याननमे यहीव दो और यह देखना एक पेज ओपन कर देगा देखो यह सा आएगा मारा अगर इस तो है और कितनी फुल विट से देखो लेफ टू राइट पूरी विट कंटेन कर रहा है यह देखो अच्छा अब यह कुछ स्टेप्स में जाएगा अभी यह मेरी फॉलो करने होंगे फिर क्या होगा फिर यह आएगा वह स्टेप्स मुझे आब चलेंगे देखो मैं स्क्रॉल कर रह ठीक है तो जाहर ही फोल्डर से मैंने अपडेट किया है स्टेप्टू के है यह पोस्ट अपने यह पोट जाना है हमने पेस्ट करना है एक नई फाइल बनाते हैं और नई फाइल में काम करते हैं है और मैंने कहा लेट से इसके हैट के टैग में क्या करूंगा मैं अच्छा डिफ बनानी है डिफ को क्लास बगर देनी है तो देलो मसला नहीं है फिलाल फुल बिट होगी तो इसके अंदर का जना सारा मटीरल अटोमेटिकली सबसेंस हो जाएगा ठीक है आपने हैट के अंदर अपना कोट रख दिया है इसके बात क्या करोगी आपसे कहेगा है और यह जो कोड़े ना देखो पेस्टेस कोड तो यार पेज बिट्वीन दी टेक्स बॉड़ी ठीक है इन दे प्लेस यूँ वांट तो यहां पर स्लाइटर लगाना चाहरे हूं वहां पर लेट से मैं चाहरे हूं इस डिफ के दर दोनों टेक्स जरमाना है अच्छा फिर स्लाइटर आया है अब यह अब हैं आयो है है स्लाइटर आप इसके करना पड़ेगा उसकी रेसलुशन आप हमने रेजुशन देकी थी ना उसकी नीचे साइज में रेसलुशन कम करोगे तो वह छोटा हो जाएगा मैं आटा थी ते सारी चीज़ें यह रहा वाटर मार्क यहां पर नीचा आ जाता है अभी नहीं आ रहा है इंस्टॉल करने के बाद फॉरन उसकर रहा है ठीक है यह रहा यह देख यह रहा तो यह सीन है यह रहा है अच्छा यह भी बार जो आ रही है आपको बड़ावी बाड़ी मार्द जीरो स्पेस आटो देंगे तो यह जाएंगी कि कि यह बाई डिफॉल्ट जो मार्द देवार मेरे पास यह सही हा रहा है यह तुम्हार पास यह लाइक कर रहा है वी एंसी ना रिफ्रेश रेट के अंदर इस्यू करती है देखो यहां पे पास अब यह लुद्ध यह लुक्त आपको अपनों की स्क्रीन में रफ्रेश डिट मेरे पास से देर मार रहे ना इसलिए आपनों की पास डिस्प्रेश डिर साथ होगा तो यह सीन है तो वही वाउ स्ट्रेटर दूना इस तरह से वर्क करता है और स्टाइल को मजीद जराब हो इन्हांस कर सकते हैं और मजीद स्टाइल है तुम्हारे